Hi friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं इस वीडियो में ट्रिकल चार्जिंग और Float चार्जिंग के बीच में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले ट्रिकल चार्जिंग का डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। Trickle charging is the charging method of the battery where a low voltage and low current is applied to the battery to get fully charged in a long time. तो फ्रेंड्स, अभी मैं ट्रिकल चार्जिंग जो है वो उसका कॉन्सेप्ट मैं क्लियर करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कॉन्सेप्ट जो है मैं सिंपल लैंग्वेज में क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स, ये है मोबाइल। मोबाइल के अंदर क्या होता है, एक battery होता है, ठीक है। ये है चार्जर, ओके। तो जब चार्जिंग हम चार्जर को चार्जिंग लगाते हैं तो क्या हो जाएगा, चार्जर का जो आउटपुट जो रहेगा, चार्जर का आउटपुट में क्या होता है, लो करंट और लो वोल्टेज बाहर निकलता है, ठीक है। ये लो वोल्टेज लो करंट बाहर निकलकर इस battery के अंदर चले जाता है। इस battery के अंदर जाने से क्या हो जाएगा, battery चार्जिंग होगा। जब battery 100% चार्जिंग हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हो गया कि battery फुल्ली चार्ज्ड हो गया, ठीक है। अभी देखिए ट्रिकल चार्जिंग का डेफिनेशन जो है अभी आपको समझ में आएगा। battery जो है 100% फुल्ली चार्ज हो गया तो उसके बाद क्या करना चाहिए, ये चार्जिंग रुकना चाहिए, है ना। लेकिन ये जो चार्जिंग है ये नहीं रुकेगा, मतलब कंटिन्यूअस चार्जिंग होगा। तो इस टाइप के चार्जर को हम क्या बोलते हैं, trickle charger बोलते हैं, ठीक है, trickle charger बोलते हैं। तो trickle charger का क्या मतलब हो गया, does not disconnect the battery after fully charged. तो ट्रिकल चार्जिंग का मतलब क्या हो गया, trickle charging system is the continuous charging of a battery at a low rate and does not disconnect the battery after fully charged. तो हमें क्या करना होगा, अपने हाथों से इस चार्जर का पिन जो है इसे हमें निकालना होगा, ओके, रिमूव करना होगा। तो मैं समझता हूं कि आपको ट्रिकल चार्जिंग का डेफिनेशन समझ में आ गया होगा। तो सिंपल है फ्रेंड्स, ये है ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट होना चाहिए फुल्ली चार्ज होने के बाद, लेकिन ये डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा, तो इसे हम बोलते हैं trickle charger. बाद आता है Float charger, ठीक है। ये जो Float चार्जिंग है इसका मैं डेफिनेशन आपको पहले समझा देता हूँ। Float charging is the continuous charging of a battery at low rate and provides constant voltage and constant current, but it disconnect automatically after fully charged and charge again when battery is discharging. Float charging works with the principle of maintaining float voltage. तो फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है, जब ये battery 100% चार्ज हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, ये जो चार्जर जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ऑटोमेटिक जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस टाइप के चार्जर को हम क्या बोलते हैं, Float charger बोलते हैं। ठीक है, ये है एक डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस क्या है, तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको Float चार्जिंग जो है वो कैसे काम करता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स ये जो है फ़ोन है, है ना, फ़ोन को हम क्या बोलते हैं, लोड बोलते हैं, क्योंकि हम उसे इस्तेमाल करते हैं। इस लोड के अंदर या इसको फ़ोन के अंदर क्या होता है, battery होता है। ठीक है, जब ये है पावर सप्लाई, ठीक है, ये है पावर सप्लाई। अभी क्या हो रहा है, जब मैं पावर सप्लाई सप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, ये जो चार्जर जो है, ओके, चार्जर्स के आउटपुट में करंट और वोल्टेज, लो करंट और लो वोल्टेज, ये कहाँ पर आ जाएंगे, battery के अंदर आके battery को चार्ज कर देते हैं। ठीक है, तो मान लीजिए कि battery जो है 100% चार्ज हो गई। ओके, अभी क्या हो गया, ये जो पावर सप्लाई जो है वो कट हो गया, पावर चला गया। तो पावर चला जाने के बाद क्या हो गया, ये जो 100% चार्जिंग जो है कुछ देर बाद 90% बच गया, 90% चार्जिंग हो गया, मतलब 10% चार्जिंग कम हो गया। और कुछ देर बाद और 10% चार्जिंग कम हो गया, कुछ देर बाद और 30% चार्जिंग कम हो गया। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, battery डिस्चार्ज हो रही है, है ना, चार्जिंग कम हो रहा है। तो नेक्स्ट मैं क्या कर देता हूँ, एक पावर पैक लगा देता हूँ। ओके, पावर बैंक, जैसे कि हम मोबाइल को चार्जिंग करते हैं ना, पावर बैंक लगा देता हूँ ना, तो यहाँ पर मैं पावर बैंक लगा देता हूँ। जब मैं पावर बैंक को लगाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये फिर से चार्जिंग हो जाएगा। ओके, जैसे कि 70 था तो कहाँ कहाँ तक आ जाएगा, 100 तक आके रुक जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा। ओके, तो इससे क्या पता चला कि trickle charger के पास एक पावर बैंक है, है ना, एक है पावर सप्लाई। जब पावर सप्लाई रहेगा ये पावर से मोबाइल को चार्जिंग करेगा, है ना। जब पावर कट हो जाएगा उसका पावर बैंक से मोबाइल को चार्जिंग करेगा, मतलब battery को चार्जिंग करेगा। तो इसका एम क्या है, Float charger का एम क्या है, जितना वोल्टेज ड्रॉप हो गया फिर से क्या करेगा, 100% उसको चार्जिंग कर देगा। इसका ये Float charger का ये मकसद है।